तो wrestlemania के अंदर जो Surprises की गिनती है वो रुकने नहीं वाली है because एक और मैसिव स्टार आएगा wrestlemania में और इवन वो शायद फिजिकल एक्शन में भी इन्वॉल्व होने वाला है। So hello everyone and welcome back to new video. एक और स्मैकडाउन खत्म हो चुका है, अब सिर्फ एक रॉ और एक स्मैकडाउन बाकी है, फाइनली हमारा wrestlemania का शो होगा। अब रिसेंट टाइम में जो सीना और थ्योरी का मैच है वो ये बात तो अनाउंस हुई है कि वो किक ऑफ करेगा wrestlemania की नाइट वन को। तो क्या है इसका मतलब ये कि सीना हारने वाले wrestlemania के अंदर? Andre the Giant Memorial Battle Royal को लेकर भी कुछ spoilers, because इसमें क्या होगा बॉबी लैशली का एंड Bray Wyatt को भी you know कुछ स्पॉट वगैरह किए गए, उनको लेकर भी कुछ न्यूज एंड अपडेट्स है। यानी कि ओवरऑल आज के स्मैकडाउन के बाद और wrestlemania को लेकर कुछ massive news. So without wasting any time let's begin this video. लेकिन देखो पहले वीडियो को हम लोग शुरू करने वाले हैं कि क्या कुछ चीजें होती हैं आज के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के शो की ऑफ एयर होने के बाद। हमने देखा शो की एंडिंग के अंदर ऊसोस आते हुए अटैक करते केविन ओवंस एंड सैमी ज़ेन पे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ जब ऑफ एयर जाता है यहाँ पे तो उसके बाद भी एक बार फिर से ब्लड लाइन अटैक करती है इन दोनों सुपरस्टार्स के ऊपर और वहां से इंटरप्शन होती है स्ट्रीट प्रॉफिट्स की तरफ से। आते स्ट्रीट प्रॉफिट्स फिर साथ में ना कोडी रोड्स भी आ जाते हैं और थ्री ऑन थ्री का यहाँ पे टैग टीम एक्शन दिखाई देता है। एक तरफ कोडी रोड्स और स्ट्रीट प्रॉफिट्स होते हैं और सामने उनकी होती है पूरी ब्लड लाइन और ये जो मैच है उसके अंदर कोडी रोड्स अपनी टीम की तरफ से विक्ट्री भी हासिल करते हैं। इवन इसके बाद जो कोडी और माइक भी लेता है पूरे क्राउड को एक हैप्पीली वे में सेलिब्रेट करके घर अपने भेजते हुए नजर आए। सो let's see क्या जो अमेरिकन नाइटमेयर कोडी रोड्स हैं वो जीत पाएंगे wrestlemania के अंदर। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये JOHN Cena के बारे में जुड़ी है। आज फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के शो के अंदर एक बार डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंफर्म कर डाले कि भैया जो नाइट वन होने वाली यानी कि जहां पे wrestlemania शुरू होने वाला है उसका जो पहला मैच है वही बैंगर होगा because JOHN Cena से डब्ल्यू डब्ल्यू शुरुआत करेगी और सीना वर्सेस थ्योरी करेगा इस साल wrestlemania की ओपनिंग। अब देखो मैं इसे सुन के बहुत एक्साइटेड हो गया, मैंने कहा वाह भाई क्या मजा है, सुबह सुबह उठूंगा जब मैं वॉच अलोंग करने के लिए तो एकदम स्क्रीन के सामने JOHN Cena दिखेंगे। लेकिन फैंस का यहाँ पर अलग ही बिलीव है। रिसेंट टाइम में ट्विटर के ऊपर मैंने देखा जो फैंस हैं अब उनका ये बिलीव है कि अगर JOHN Cena का मैच किक ऑफ के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू करवा रही है तो इसका सिंपल मतलब है कि JOHN Cena हारने वाले हैं। अब इसके पीछे लॉजिक ये लगाया जा रहा है कि मे बी जो सीना है वो ज्यादा देर रुकने नहीं वाले डब्ल्यू डब्ल्यू के पास में, उन्हें एक बार फिर से जाके अपनी जो शूटिंग वगैरह वो शुरू करनी है। इसलिए लोग क्या करेंगे वो जाने वाले हैं सबसे पहले अपना काम निपटाएंगे और फिर वो चले जाएंगे अपनी शूटिंग वगैरह कंटिन्यू करने के लिए या फिर अगले दिन से अपनी शूटिंग वो कंटिन्यू कर पाएंगे। कुल मिला के और wrestlemania का जो उनका पहला मैच है वो दो रीजन के कारण हो रहा है। एक तो ऑफकोर्स डब्ल्यू डब्ल्यू को उससे रेटिंग में काफी अच्छा बूस्ट मिलेगा, ऑडियंस भी इससे खुश रहने वाली है, और दूसरा ये कुछ रीजन बताया जा रहा है। अब देखो मेरे हिसाब से पहला किक ऑफ मैच होने का मतलब ये तो नहीं होता है कि सीना मैच के अंदर हार ही जाएंगे। I think W W का जो मेन मोटिव है, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि सीना जीतने वाले हैं, सीना अगर हार भी जाते तब भी मेरे अकॉर्डिंग डब्ल्यू डब्ल्यू का जो मेन मोटिव है ये कि सीना के रहने से स्टार पावर आएगी, स्टार पावर से रेटिंग्स बढ़ने वाली है और अगर स्टार्टिंग में अच्छे खासे व्यूवर्स आ जाएंगे तो डब्ल्यू डब्ल्यू किसी ना किसी तरीके से उनको पूरे शो के दौरान तो मेंटेन कर ही लेगी। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये Andre the Giant Memorial Battle Royal के बारे में जुड़ी है। अब जो Andre the Giant Memorial Battle Royal होने वाला है, देखो इस वाले के अंदर ऑलरेडी डब्ल्यू डब्ल्यू ने अनाउंस की कि भाई स्मैकडाउन के शो में सारी चीजें होंगी, Even Bobby Lashley, LA Knight, Ziggler, ये कुछ नेम है जो कि अनाउंस भी हुए हैं। पूरा ग्राफिक आप लोग देख ही पा रहे होगे। अब जो अपडेट है ये सामने उसके अकॉर्डिंग इसी मैच के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू जो बॉबी लैशली है उनका wrestlemania का मैच सेटअप करेगी एंड पॉसिबली वो मैच होने वाला है Bobby Lashley and LA Knight के बीच में। अब जो इन दोनों का मैच होगा ना वो डब्ल्यू डब्ल्यू wrestlemania के लिए सेटअप करेगी, लेकिन बताया ये भी जा रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ब्रे वायट को भी मेडिकली देखने वाली है, जो मेडिकल डॉक्टर्स हैं उनसे हमारे ब्रे वायट मिलते हुए नजर आएंगे। और अगर डब्ल्यू डब्ल्यू को ऐसा लगता है कि नहीं वायट कंपीट कर सकते हैं wrestlemania के अंदर, तो आने वाले स्मैकडाउन के शो में पॉसिबली वो बॉबी लैशली के ऊपर अटैक करेंगे, फिर एलए नाइट के लिए अलग प्लान्स होने वाले हैं, then ultimately Bobby Lashley और ब्रे वायट का मैच wrestlemania के अंदर होगा। लेकिन अगर बाय चांस वो क्लियर नहीं हो पाते तो इस बैटल रॉयल के अंदर ही डब्ल्यू डब्ल्यू सेटअप करेगी बॉबी लैशली और एलए नाइट का फ्यूड, और फिर जो इन दोनों का मैच है वो हमें wrestlemania 39 में दिखाई देने वाला है। अच्छा, ब्रे वायट को लेकर एक और न्यूज़ है, because recent time में एक जो फैन है वो ब्रे वायट को स्पॉट करता हुआ नजर आया, जा रहा था भाई आराम से मार्केट वार्केट में, तो ब्रे वायट के साथ में उसने फोटो खिंचवाई है, फोटो आप लोग देख पा रहे होगे। और ब्रे वायट लग रहा है मुझे हल्की फुल्की इंजरी से you know सफर कर रहे हैं, लेकिन जो डब्ल्यू डब्ल्यू है बाकी let's see क्या होता है आने वाले स्मैकडाउन के एडिशन के अंदर, वहां पर पता लग जाएगा कि जो वायट है क्या वो wrestlemania एंड स्मैकडाउन के शो में आएंगे या फिर नहीं। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार दी अमेरिकन नाइटमेयर यानी कि कोडी रोड्स के बारे में जुड़ी है। अब देखो कोडी को लेकर भी रिसेंट टाइम में कुछ अच्छी न्यूज आई है, सामने बताया जा रहा है कोडी डब्ल्यू डब्ल्यू को you know as main eventer की तरह बुक तो कर रही है, बट यहाँ पर जो रिसेंट टाइम में मर्चेंडाइज सेलिंग है वो भी वो एक टॉप मेन इवेंटर की तरह ही कर रहे हैं। मेरे कहने का मतलब है जिस तरीके से रोमन की मर्च सेल हो रही है ठीक वैसे ही जो मर्चेंडाइज सेलिंग है वो कोडी रोड्स की भी हो रही है। इसके अंदर ये दो राहें नहीं है कि भाई कोडी को सिर्फ ओवर पुश किया जा रहा है कंपनी के अंदर, एक्चुअल में वो डब्ल्यू डब्ल्यू को उतना प्रॉफिट जनरेट करके दे पा रहे हैं जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू चाहती है या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू you know उम्मीद लगाती है अपने मेन इवेंटर से। तो ये कुछ अपडेट आई सामने जो कि कोडी के फैंस के लिए अच्छी है कि करंटली जो उनकी मर्चेंडाइज सेलिंग है वो भी एकदम ताबड़तोड़ चलती हुई नजर आ रही है। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार ये wrestlemania 39 के बारे में ही जुड़ी है और जो wrestlemania होने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑलरेडी मैंने बताया था अपनी वीडियो में बहुत से सरप्राइज रिटर्न प्लान किए हैं। इवन यहाँ पर जो हमारे रैंडी ऑर्टन है, बिगी है, इन सभी भी रूमर्ड है कि कंपीट करेंगे या फिर ऑर्टन हो सकता है कोडी पे अटैक कर दे आके। लेकिन जो रिसेंट टाइम में एक और मैसिव Spoiler आया सामने वो ये कि मे बी बैड बनी भी आपको इन एक्शन दिखाई दे सकते हैं। Because होता क्या है रिसेंट टाइम में जो अपडेट आई है उसके अकॉर्डिंग 14 या 15 मार्च के अराउंड जो बैड बनी है उन्होंने प्रैक्टिस या फिर ट्रेनिंग थोड़ी फिजिकली करने चालू की थी डेमियन प्रीस्ट के साथ में। अब बताया जा रहा है कि पॉसिबली जो ट्रेनिंग या फिर जो बैड बनी थोड़ा बहुत फिजिकल हो रहे हैं और अपने बॉडी को एक बार फिर से प्रिपेयर कर रहे हैं, वो बैकलैश के लिए नहीं होगा जहां पर वो होस्ट होने वाला है, वो पॉसिबली wrestlemania के लिए भी हो सकता है। और डब्ल्यू डब्ल्यू बैड बनी को भी लाना चाहिए। देखो बैड बनी को लाने के दो रीजन है, एक तो स्टार पावर है, आपकी हॉलीवुड की थीम है तो हॉलीवुड या फिर किसी बड़ी पर्सनैलिटी को आप ला रहे हो तो वो आपके ही फायदे वाली बात होगी। और ऊपर से ये कि बैड बनी जो है एक डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार में उन्हें पार्ट टाइमर वाला कह सकता हूँ। तो कुछ इस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू लग रहा है बैड बनी को भी कंपीट या फिर एटलीस्ट कुछ फिजिकल एक्शन में दिखाना चाह रही है। अब देखो मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मेरे दिमाग में तो एक ही ख्याल आ रहा है कि बाय चांस अगर एलए नाइट का मैच नहीं होता उस तरफ में तो शायद जो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी है वो क्या करेगी, वो एलए नाइट और बैड बनी के बीच में शायद कोई बातचीत या फिर कॉन्फ्रंटेशन या फिर हल्का फुल्का फिजिकल एक्शन दिखाई देगी। आपके हिसाब से क्या बैड बनी को आना चाहिए wrestlemania के अंदर फिजिकल एक्शन में? बाय the way आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी।
अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाले वीडियो को नीचे लाइक करो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू हैं सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.